जीवन जल्लोश में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको ब्रजदाम मतुरा स्री कृष्ण जल्म भूमी का दर्शन कराने ले जा रहा हूं। मतुरा नगरी यमुरानदी के तट पर बसा हुआ प्राचिन शहर है। इस वीडियो में मतुरा कैसे जाए, कौनसे मंद मतुरा की संपुर्ण जानकारी देने वाला हूं। इसलिए यह वीडियो अंतर तक देखना आउशक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना न भूले, एक बार रादे रादे बोलना पड़ेगा। मतुरा में आपको दो दिन रुकना पड़ेगा। क्य तक रुप मिल जाती है। होटल में भी कम से कम 350 रुपे तक किराय पर रुप मिल जाती है। स्रीक्रिश्ण जन्मस्तान मंदिर को लगकर ही मंदिर समीति का विश्राम ग्रोह भी है। यहाँ पर 500 रुपे में रुप मिल जाती है। मतुरा के लिए भारत के सभी प्रमुग दिल्ली से मतुरा के लिए नियमित अंतराल पर ट्रेने चलती रहती हैं। यहां म Nee क कारागार में जन्म लेकर निकेवल वासुदैव और देवकी को बंध मुक्त किया था बल्कि उस काल में फईले हुए समस्त अत्याचारियों का अंतबी कर दिया था हमारी टेन महतुरा रिलबेश्टेशन पर रूख चुकी है हम अभी रेलवे स्टेशन से बाहर जाएंगे राधे कृष्टन, गोपाल कृष्टन, राधे कृष्टन, मतुरा रेलवे स्टेशन से कृष्टन जल्म भूमी 4 किलोमीटर की दूरी परस्ती थे सबसे पहले होटर रूम में चेक इन कर ले और फ्रेश होकर कुष्ण जल्म भूमी जाने के लिए तैयार हो जाईए मतुरा में 5000 से जादा छोटे बड़े मंदिर हैं सभी के दर्शन करना तो मुम्किन नहीं है अगर आपके पास एक दिन का ही समय है तो मतुरा में दो मंदिर के दर्शन आपके होने ही चाहिए स्री कृष्ण जनमस्तान और दौर का दिश मंदिर दूसरे और भी महत्वपूर्ण मंदिर है जिनके दर्शन में आपको कराऊंगा हम स्री कृष्ण जनम भूमी पहुच चुके है इस रस्ते से हम मंदिर के और बढ़ेंगे बीच रस्ते में गोमाता बैटी है मत्रों में यह नजरा आम है यह मंदिर सवस्तान का विश्राम गडू है जिसका मैंने पहले जिक्र क्या था यह रास्ता गेट नमबर एक की तरब जाता है इस रस्ते से हम गेट नमबर एक तक पहुंच जाएंगे मंदिर के बाहर कुछ दुका ने दिक रही है सामने ही मंदिर का मुख्य प्रवेश दौर दिख रहा है प्रवेश दौर के दोनों साइड में दौरपाल की खुबसुरत मूर्तिया है उपर स्रीकृष्ण भग्मन अर्जुन की रत के सारती बने दिख रहे है यहां मंदिर के भीतर आप मोबाइल, कैमेरा, कोई भी इलेक्ट्रोनिक सामान बैग भीतर लेकर जा नहीं सकते मंदिर के गेट को लगकर ही क्लॉक रूम बने है वहां मोबाइल सामान रख दिजे, मोबाइल बैग रखने का महस दो रुपए देने होंगे चुट्टियों के दिनों में यहां काफी भीड होती है इस तरह भक्तों की लंबी लाइन लग जाती है यहां सुरक्षा व्योस्ता बहुत ही कड़ी होती है कड़ी चेकिंग के बाद भीतर जाने दिया जाता है कैमेरा, मोबाइल ले जाना मना होने के कारण मैं मंदिर के भीतर का कोई भी दुरुष्य दिखा नहीं पाऊंगा इस प्रवेशद्वार से भीतर प्रवेश करते है जब स्री कृष्ण जन्म भूमी में प्रवेश करते है तो मन रुदय को जो शान्ती मिलती है शब्दों में बया नहीं कर सकते यह मंदिर तीन भागों में बटा है गर्बग्रुह केशोदेव मंदिर भागवद भवन गर्बग्रुह में कंस ने जी स्थान पर वसुदेव और देवकी को कैदी बना कर रखा था और जहां भगवान स्री कृष्ण का जन्म हुआ था वहां खुदाई में निकले लगबग 1500 वर्ष प्राचिन गर्बग्रुह और सियासन को सुरक्षित रखा गया है अवरंग अजब ने मंदिर को तोड़कर उसके उपर इदगाह बनाई थी तब गर्बग्रुह इदगाह के नीचे दब गया था जो अब प्राप्त हुआ है गर्बग्रुह के उपर एक बरामदा ब मूर्टिया मुझुद है इस भाधन में और भी मंदिर बने हुए है। पर पत्र पर संपूर्ण स्री भगवत गीता लिखी हुई है मंदिर को लगकर ही मजजित आज भी खड़ी है ये जगह कोली खेली जाती है मतुरा की होली का उत्सव देखने लायक होता है इस गेट नंबर 3 से हम मंदिर के बाहर आएंगे एक बार फिर रादे रादे बोलना प स्री वासु देव और देव की यहां सनान किया करते थे स्री कुष्ण के जन्मक के बाद उनके कपड़े देव की मातने यहां धोये थे मतुरा में एक मंदिर से दूसरे मंदिर जाने के लिए तंग गलियों से गुजर कर जाना पड़ता है या तो आप पईदल जाईए या स प्राचिन मंदिर है गरतेश्वर महादेव को पूर्वी सिमा का श्यत्रपाल माना जाता है गरतेश्वर महादेव का दर्शन कर ले गरतेश्वर महादेव से हम भुतेश्वर महादेव मंदिर जाएंगे गरतेश्वर मंदिर से भुतेश्वर महादेव मंदिर आदे किलोम पुर्व की तरफ बढ़ते हैं, सामने ही महादेव विराजमान है, तर्शन कर लेते हैं, स्री भूतेश्वर महादेव से हम मुधूरा के गवर्मेंट मिजवम जाएंगे, भूतेश्वर से मिजवम 2 किलिमेटर की दूरी परस्ती थे, मुधूरा मिजवम का समय सुबर 10.30 मुधूरा संग्रलाएं मुधूरा की अनूटी कलाकृतियों में से कुछ को उजागर करता है, राजकिया संग्रले में विविन कलाकृतियों के अलावा, कुशान, सोना, तामबा और चांदी केसिक के, मिट्टी मॉडल, राचिन बरतन और चित्रों का संग्रह दर्शाया ग लेकिन मुधूरा में यह ना इंसापी मैं कर नहीं सकता, होली गेट पर मिठाई की फेमस दुकाने है, बिजवासी मिठाई का पेढ़े बहुत ही मशूर है, होली गेट पर कचोरी, लस्सी, जलेबी, सब कुछ मिल जाएगा, इन चीजों का स्वार्ण आपने नहीं किया, त इनारी परस्तीते, इस तंग रस्ते से आगे जाने पर दौर का दिश मंदिर लगेगा, हम दौर का दिश मंदिर पहुच चुके हैं, पाहर से पता नहीं चलता कि यहां मंदिर है, दौर का दिश मंदिर सुबह साड़े चे बजे खुलता है, और सुबह साड़े तीन बजे और साथ बजे दर्शन के लिए बंध हो जाता है इस बात का खास ध्यान रखना होगा इस प्रवेश दौर से मंदिर के भीतर जाना होगा कुछ सीडिया चड़कर उपर जाएंगे सामने ही बड़ा हॉल बना है स्री दौरका दिश मंदिर की सुन्दरता देखते ही बनती है एक बार मंदिर देख लेने पर मंदिर से नजर ही नहीं हटती उपर गरब गुरह की तरब जाएंगे उपर चड़ते ही बगवान सी राजादी राज दौरका दिज जी महराज के दर्शन होते है जिनके दर्शन करते ही मन में अपने आप भक्ती जागने लगती है स्री दौरकादिश जी के बाये में सी रुक्मिनी जी विराजमान है, सी राजादी राज के पास लड़ गोपाल और स्री रादा कृष्ण के अन्य मूर्तिया विराजमान है, स्री दौरकादिश मंदिर में स्री भगवान स्री कृष्ण के और भी मंदिर है, मंदिर में भगव जी में कुल 25 घाट है जिन में से स्री विश्राम घाट प्रमुग घाट है माननेता है कि भगवान स्री कुष्ण और बलराम जी ने अपने मामा कंसकावध करने के बाद इसी घाट पर विश्राम किया था इसी काराणिय घाट विश्राम घाट के नाम से जाना जाता है विश्राम घाट पर यमुना जी का प्राचिन मंदिर है इसी जग यमुना जी का मंदिर बना है यमुना माता का दर्शन कर लेते हैं संध्या के समय स्री यमुना महारानिक जी की भव्य आरती इसी घाट पर होती है इस आरती में 5 पंडित 5 भव्य आरती से मास्री यमुना महार दू किलुमेटर की दूरी पर मथुरा उरुनदावन मार्ग परस्तीत हैं अभी हम वहां जाएंगे गौकरनेश्वन महादेव मंदिर एक टिले पर बना है । माना जाता है कि इसे कुष्क नकालिन बताया जाता है इस मंदिर में विराजित शिवकी मूर्ती महाकाल का रूप बताई जाती है गाय के कान से जन्म लेने के कारण यह गोकरन नात कहलाता है कोकरनेश्वन मंदिर से हम मा गायतरी तपो भुमी जाएंगे गायतरी तपो भुमी गोकरनेश्वन मंदिर से 200 मिटर की दूरी परस्ती थे मतुरा उरूंदावन मार्क पर मर्शी दुर्वासा की तपस्तली पर स्थापित किया गया है वेद मूर्थी पंडी स्री राम आचर् देव माता, विश्व माता, गायतरी की स्तापना यो प्राण प्रतिष्टा की थी और उन्होंने 24-24 लाग गायतरी मंदर जबके 24 महापुरान संपने किये थे 24 दिन सिर्फ गंगा जर लेकर उपासना की थी गायतरी तपो भुमी से हम चामुंडा देवी मंदिर जाएंगे गायतरी मंदिर से चामुंडा देवी मंदिर 300 मीटर की दूरी पर स्ती थे 51 शक्तिबिट में से एक शक्तिबिट है जहां माता सती के केश गिरे थे चामुंडा देवी का मंदिर मतुरा उड़ुन्दा वन मार्ज पर स्थीतमा गायतित अपब भुमी के सामने बना हुआ है बताते हैं कि सत यूक के इस मंदिर में स्री कृष्णा ने कालियाणाख को मुख्ति देने के बाद मा चामुंडा देवी के दर्शन किये थे चामुंडा देवी मंदिर से हम गिता मंदिर जाएंगे। प्रतिष्टित है देवाले के उत्तर में लाल पत्तर का एक स्तंब है जिस पर संपुर्ण गिता उत्किर्ण की गई है मंदिर का परिसर रमनिय उत्यान से अच्छा दित है एक और दर्शनी स्तल बचा है बाबा जै गुरुदेव आश्रम स्री कुष्ण जल्मा भूमी से जै जै गुरुदेव आश्रम पास किलुमेटर की दुरी पर आगरा दिली राजमार्ग परस्ती थे अगर आपके पास और समय बसता है तो इस आश्रम में जरूर जाइएगा जै गुरुदेव आश्रम की लगबग डेड़ सो एकट भूमी पर संत बाबा जै गुरुदेव की एक अलग ही दुनिया बसी हुई है यह समूचे बरच का सबसे उचा और अनुखा मंदिर माना जाता है यहां मंदिर देखने से ताजमल जैसा प्रतित होता है जिसकी डिजाइन में मंदिर मजजित का मिला जुला रुप दिखाई देता है अगर आपका आगरे का ताजमल द मतुरा के अधिक जानकारी के लिए मेरी वेवसाइट पर जाकर अवश्य देखे दोस्तों यहां हमारी मतुरा की यातरा की समापती होती है अगले वीडियो में मतुरा से उडुंदावन यातरा की जानकारी देने वाला हूँ उडुंदावन यातरा के वीडियो के लिए कु